नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। लोक आस्था का महापर्व चार दिवसीय छठ अब शुरू हो चुका है। बता दें कि आज छठ का दूसरा दिन है, आज खरना है और इसके साथ साथ bihar आने वाले यात्रियों की भीड़ लगातार बढ़ती जा रही है। बता दें कि bihar का सबसे बड़ा महापर्व छठ होता है और इसको लेकर साल भर जो लोग बाहर रहते हैं वो अपने घरों वा-, वो अपने घर वापस आते हैं। अब इसी होड़ में ट्रेन, बस और इसके साथ साथ तमाम फ्लाइट्स बुक हो गई हैं। बता दें कि तमाम फ्लाइट्स हाउसफुल हो गई हैं। bihar आने वाले यात्रियों की संख्या इतनी ज़्यादा है कि बसें और ट्रेनें कम पड़ रही है। इसके साथ साथ तमाम फ्लाइट्स भी हाउसफुल हो गई हैं। बता दें कि Patna Airport ने एक नया Record भी कायम किया है। Patna Airport पर कुल सत्रह हजार यात्रियों का आवागमन देखा गया है और ये भीड़ सबसे अधिक है। इसके साथ साथ Patna Airport और दरभंगा एयरपोर्ट पर भीड़ नियंत्रण से बाहर है। ये भीड़ छठ पर्व को लेकर लगातार होती जा रही है। क्या कुछ खबर है इससे रिलेटेड, आइए आपको बताते हैं इस रिपोर्ट में। बता दें कि छठ महापर्व के मौके पर bihar आने वाली ट्रेनों और बसों के साथ ही तमाम फ्लाइट्स भी हाउसफुल हो गई हैं। patna और दरभंगा एयरपोर्ट पर उतरने वाले विमानों में सारी सीटें फुल आ रही हैं। patna के जयप्रकाश नारायण अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर रविवार को सबसे अधिक 16,615 यात्रियों का आवागमन हुआ। इसके पहले 24 नवंबर 2019 को 16,240 यात्रियों का एयरपोर्ट पर आना जाना हुआ था। यात्रियों की संख्या में काफी कमी आ गई थी पिछले दो सालों से, लेकिन इस साल एक बार फिर से यात्रियों की संख्या में काफी बढ़ोतरी देखने को मिली है। बता दें कि कोरोना के दौरान विमानों की संख्या में भी खासी कमी आ गई थी। इसके बाद जहां ए-, Patna Airport पर प्रतिदिन 60 से 70 विमान ही आ रहे थे, तो वहीं अब इस साल विमानों की संख्या 108 हो गई है। रविवार को सर्वाधिक 108 विमानों का Patna Airport से परिचालन हुआ। बता दें कि छठ में bihar आने के लिए लोगों में होड़ लग गई है। यही वजह है कि सोमवार को Patna Airport पर एक नया Record बन चुका है। यही हालत bihar के अलग-अलग रेलवे स्टेशनों और बस स्टैंडों में भी देखने को मिल रहा है। नहाए खाए होने के कारण सोमवार को लंबी दूरी की ट्रेनों से सबसे अधिक यात्री patna पहुंचे। दिल्ली, मुंबई, हैदराबाद, चेन्नई, बेंगलुरु, पुणे, कोलकाता, गुवाहाटी, डिब्रूगढ़, धनबाद, रांची, लखनऊ, जबलपुर, अहमदाबाद, सूरत शहरों से आने वाली ट्रेनें लदकर पहुंची। यही स्थिति patna जंक्शन, दानापुर, पाटलिपुत्रा व राजेंद्र नगर टर्मिनल पर भी बनी रही। स्टेशनों पर उतरने वाले यात्रियों से ऑटो चालकों ने मनमाना किराया वसूल किया। दानापुर से पाटलिपुत्रा बस पड़ाव के लिए प्रति यात्री एक पचास रुपए से अधिक वसूले गए। दानापुर से पाटलिपुत्रा बस स्टैंड के लिए रिजर्व किराया आठ सौ रुपए तक वसूला जा रहा है। बता दें कि छठ की भीड़ कम करने के लिए bihar राज्य पथ परिवहन निगम भी पूरी ताकत से जुटा रहा है। बांकीपुर बस स्टैंड में जहां आमतौर पर सूबे के विभिन्न क्षेत्रों के लिए 200 से 250 बसें खुलती हैं, तो वहीं आज 450 से अधिक बसों का परिचालन हुआ है। सबसे अधिक बस उत्तर bihar के लिए खुली है। सुबह चार बजे से ही बांकीपुर बस पड़ाव पर भीड़ लगनी शुरू हो गई थी। दरभंगा, मधुबनी, छपरा, सिवान, बेतिया, रक्सौल, पूर्णिया, किशनगंज, नवादा, bihar शरीफ, मुजफ्फरपुर, बेगूसराय शहरों के लिए सर्वाधिक बसें खुल चुकी हैं। बात करें एक नवंबर की तो एक नवंबर को कुल 104 विमान आए, जिसमें कुल 12,535 यात्रियों का आवागमन हुआ। दो नवंबर को 104 विमान उतरे, जिसमें 10,178 यात्रियों का आवागमन हुआ। तीन नवंबर को 106 विमान उतरे, जहां पर 10,776 यात्रियों का आवागमन हुआ। चार नवंबर को अंठानवे विमान के साथ 7,408 यात्री उतरे। पांच नवंबर को 100 विमान के साथ 9,608 यात्रियों का आवागमन हुआ और साथ ही साथ सात नवंबर को 108 विमानों के साथ 16,615 यात्रियों का आवागमन patna Airport पर देखा गया। बता दें कि bihar का महापर्व छठ चल रहा है और इसको लेकर यात्रियों की भीड़ नियंत्रण से बाहर है। बता दें कि जो लोग bihar से बाहर रहते हैं वो महापर्व छठ के दौरान bihar आ रहे हैं और इसको लेकर बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन से लेकर patna Airport में भीड़ नियंत्रण से बाहर है। कल यानी सोमवार को कुल 16,615 यात्रियों का patna Airport पर आवागमन देखा गया, जिसके बाद patna Airport ने एक नया Record कायम किया है। अभी के लिए इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।